नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शकह माहरोत्रा यूपी पॉलिटिक्स समी करण को बैठाने के लिए अखलेश यादव ने 2022 में छोटे छोटे दलों को साथ लेकर चलने का फैसला किया गड़ित के पैमाने में इसे वोट बैंक को बढ़ाने का सठीक फॉर्मूला माना गया लेकिन जो अनुमानित यानि कि एग्जिट पॉल सामने आए हैं उसमें अखलेश यादव इस फॉर्मूले को सही साबित नहीं हो रहा है क्या है पूरा मामला एग्जिट पॉल क्या कहता है देखिए इस रिपोर्ट में यूपी में चिनावी नतीजों से पहले एग्जिट पॉल बीजेपी की प्रचन्ड जीत की ओर इशारा कर रहे है वही समाजवादी पार्टी इस बार भी नमबर दो पर सिमत्ती हुई नजर आ रही है यूपी चिनाव की शिरुवास से सपा और बीजेपी के बीच ही मुख्य मुकाबला माना जा रहा है यही वज़ा है कि सपा ने बीजेपी को सत्ता से बाहर करने के लिए रालोट समय कई छोटी पार्टियों से गड़ बंधन किया था यहां तक कि इस बार वो अपने चाचा शिपाल यादव की पार्टी प्रस्पा को भी साथ लिया आये थे लेकिन 2017 और 2019 की तरह इस बार भी अखलेश कदाव उल्टा पड़ता नजर आ रहा है और बीजेपी की सरकार बंती नजर आ रही है सपा ने इस विदहान सभा चिनाव में बीजेपी को सत्ता से बेदकल करने के लिए रालोद, सुभाशपा, महान दल, अपना दल, कमेरावादी और प्रगतिशील मोर्चा से गटबंधन किया सभी पार्टियों को सीटे भी दी गई लेकिन एक्सिट पोल के आकड़ों के मुताबेक सपा का गटबंधन जनता को पसंद आता हुआ नहीं दिख रहा है यहीं वज़ा है कि सपा को इस बार भी नमबर दो की पार्टि के तौर पर संतोश करना पड़ सकता है इंडिया टुडे एक्स्प्रेस माई इंडिया के अनुमानित सर्वे के मुताबेक बीजेपी को 288 से 326 सीटे मिलती दिख रही है वहीं सपाज 71 से 101 पर सिमटती हुई नजर आ रही है यानि 2017 की तुलना में अखलेश यादफ की सीटों में इजाफा होता दिख रहा है लेकिन सपाज की कुर्सी से अभी भी बेदखल ही नजर आ रहे हैं अखलेश 2017 में सपा को 47 सीटे मिली थी वहीं वोट प्रतीशत की बात करी जाए तो 22 से 36 प्रतीशत होने का अनुमान है बता दे कि ये पहला मौकर नहीं है जब अखलेश यादफ का गडबंधन फॉर्मूला पेल होता नजर आ रहा है इससे पहले 2017 विधांत बचनाओं में सपा ने कॉंग्रस से गडबंधन किया था राहुल गांधी और अखलेश यादफ कई मौकों पर साथ प्रचार करने भी पहुँचे थे रैलियों में भीड भी काफी हुई थी लेकिन दोनों पार्टियों का वोट आपस में कन्वाइट नहीं हुआ था यही वज़ा थी कि सफा 2012 की तुन्ना में 224 सीचों से सिमट कर 47 सीचों पर आवे थी वहीं कॉंग्रस की सीचे 28 से कम होकर 7 सीचों पर रहे गई थी अभी यह सिर्फ अनुमानित सर्वे है दस मार्च को जब एवियम खुलेगी तब ही असल नतीजे सामने आएंगे और फिर पांच साल के मुख्या का पता चलेगा कि गडबंधत सफल रहा या फिर बुल्डोजर के आगे साइकिल पंचर हो गई प्राइम टीवी के लिए आरती तिवारी की रिपोर्ट जब कोई भी प्रत्याशी या कोई भी दल कमजोर पड़ता है तो दूसरे दल को हराने के लिए दूसरी पार्टी को हराने के लिए गडबंधन का रास्ता अपनाता है अखलेश ने भी यही रास्ता अपनाया और उनका जो गडबंधन था छोटे दलों के साथ वो इस बार भी कही न कहीं फ्लॉप होता नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरहा से एक्जेट पोल यानि की अनुमानित आकड़े सामने आ रहे है वो बीजेपी को ही पहले नंबर पर दिखा रहे है तो वहीं अखलेश को दूसरे नंबर पर दिखा रहे है लेकिन अगर बात करी जाए पिछले चुनावों की तो पिछले चुनावों से इस बार कहीं न कहीं आकड़ों में जो अखलेश के पास सीटे जाएगी उसमें बढ़हत तो जरूर दिखेगी लेकिन क्या वो पहले नंबर पर आते हैं या दूसरे नंबर पर सिमठ के रह जाते हैं इसका फैसला दस तारिक को होगा तब तक के लिए हर चुनावी अपडेट के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार